जय हिंद साथियों, आज हम सौरमंडल solar system के एक महत्वपूर्ण ग्रह शुक्र यानी कि वीनस ग्रह के, vinus planet के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी को ट्रिक से याद करेंगे। ठीक है, तो ट्रिक बहुत प्यारी है, ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले जो हमारा शुक्र ग्रह है वो सूर्य से दूसरे नंबर पर है। कौन से नंबर पर है? पोजीशन के अनुसार दूसरे नंबर पर। पहले कौन सा आता है? बुध आता है। तो सभी ग्रहों को एक एक करके पढ़ेंगे, पहले इसको समझ लेते हैं। देखो इसको कैसे ध्यान रखेंगे हमेशा के लिए, दूसरे नंबर पर आता है। शुक्र की जो स्टार्टिंग हो रही है दो नंबर लिखा हुआ है देखो शुरू में, तो कौन से नंबर पर आता है? दूसरे नंबर पर। ठीक है, फिर उसके बाद आकार में, आकार में कौन से नंबर पर आता है? छठे नंबर पर। तो कौन से नंबर का है आकार में? छठे नंबर पर। ठीक है, साइज में छठा नंबर है किसका? शुक्र ग्रह का। ठीक है, अब इससे रिलेटेड ट्रिक देख लेते हैं। देखो वीनस की एक साबुन आती है, वीनस की साबुन आती है, उसको मैंने साबुन की ट्रिक बना दी इसकी। देखो साबुन किस लिए यूज करते हैं? मैल का बदन हो, है ना, मैल का बदन हो, मैली चीज़ों को साफ करने के लिए। जैसे अब मैल का बदन को कैसे, साबुन को यदि हम सांझ सवेरे सुबह शाम रगड़ा दें ना शरीर को, यानी कि मैल को हटाने के लिए सांझ सवेरे साबुन से रगड़ा दें, तो वो क्या काम करेगा? चमकाने का काम करेगा। चमकीला, चमकाने का मतलब चमकीला ग्रह कौन है? शुक्र ग्रह। ठीक है, और जब चमक जाएगा तो कैसा हो जाएगा? सौंदर्य आएगा, सुंदरता आएगी, यानी कि सौंदर्य का देवता शुक्र ग्रह। फिर सांझ सवेरे, सांझ का तारा, भोर का तारा कौन? शुक्र ग्रह। ठीक है, और जब चमक आ जाती है तो भाई जो हमारा पड़ोसी है वो जलता है, जलकर कैसा हो जाता है? गर्म। हमारा पड़ोसी जलकर कैसा हो जाता है? गर्म, यानी कि गर्म ग्रह किसको बोला जाता है? शुक्र ग्रह को। उसके बाद हमारा पड़ोसी, हम कहाँ रहते हैं? पृथ्वी पर, तो पड़ोसी हो गया, यानी कि पृथ्वी की बहन किसको बोला जाता है या भगिनी? शुक्र ग्रह को। ठीक है, अब पड़ोसी कैसे घूमता है? जब हमें चमकीला देखता है, सौंदर्य देखता है हमारा, तो पूरब से पश्चिम घूमने लगता है, यानी कि शुक्र ग्रह कैसे घूमता है? पूरब से पश्चिम दिशा में। इसका कोई उपग्रह नहीं है, यानी कि सुंदर इतना है, इसको और किसी की जरूरत नहीं है, इसका कोई उपग्रह नहीं है। एक ग्रह और है जिसका नाम अरुण है। ठीक है ना, अरुण भी किधर की ओर घूमता है? पूरब से पश्चिम घूमता है। ठीक है, और उपग्रह किसका नहीं है? बुध का। एक बुध ग्रह है ना जो पहले वाला, उसका भी उपग्रह नहीं है कोई। ठीक है, और फिर सी ओ टू की अधिकता व मीथेन के बादल। देखो मैल का बदन, अब इससे ध्यान रहेगा ना, मैल का बदन यानी कि मीथेन के बादल। सी ओ टू की अधिकता के कारण जो सूर्य के नज़दीक वाला पार्ट है इसका, वो ज़्यादा गर्म हो जाता है। ठीक है, तो ये थी हमारी आज की शॉर्ट ट्रिक, किसके लिए? शुक्र प्लेनेट के लिए, vinus planet के लिए। I hope आपको समझ में आई होगी। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में अदर प्लेनेट के साथ। ठीक है ना, तब तक के लिए Jai hind, जय भारत।